प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है मानसिक स्तर पर विशेश आवर्शिक्ता वाले बच्चों के लिए कारिक्रम टिक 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 ये किसकी आवाज है? बताओ तो किसकी आवाज है? पता नहीं जरा ध्यान से सुनो सोचो अच्छा ये गीत सुनो फिर बताओ सबको है वो समय बताती टिक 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 करती जाती हाथों की जो शान बढ़ाती दीवारों को खूब सजाती हाथों की जो शान बढ़ाती दीवारों को खूब सजाती तिक टिक करती जाती घड़ी हाँ शाबाश बिलकुल ठीक घड़ी ही तो करती है टिक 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 अच्छा ये बताओ तुमने देखी है घड़ी हाँ मैंने भी देखी है मैंने भी मैंने भी मेरे घर तो बहुत बड़ी घड़ी है डिवार पर लगी है मेरे घर भी एक घड़ी है जिसमे अलान बचता है मा रोज सुभा अलाम सुनकर ही उठती है और मुझे भी उठाती है पिताजी के पास भी घड़ी है वो हाथ पर पहनते हैं और मेरे पास तो अपनी छोटी इसी गड़ी है जिसे मैं पहनता हूँ ये रही तो भाई घड़ी तो सबने ही देखी है अब ये बताओ घड़ी से क्या करते हैं घड़ी से समय देखकर मैं सुबह उठता हूँ और मेरी घड़ी में जब चार बचते हैं तो मैं पढ़ती हूँ मैं घड़ी में समय देखकर स्कूल जाता हूँ इसका मतलब तुम घड़ी देखकर अपने बहुत सारे काम करते हो जैसे सुबह उठना, स्कूल जाना और पढ़ना घड़ी देखकर तुम अपने सभी काम ठीक समय पर करते हो याने हम घड़ी से समय देखते हैं घड़ी में जब सुबह के साथ बचते हैं तो मैं स्कूल जाता हूँ और फिर दिन में दो बजे हमारी छुट्टी हो जाती है और हम घर आ जाते हैं भई घर आना सबको अच्छा लगता है, है न? हाँ बहुत अच्छा लगता है अच्छा अब जरा ये बताओ अगर घड़ी ना होती तो क्या होता? हम स्कूल समय से नहीं पोचते पिता जी टफ्टर समय से नहीं पोचते मा मुझे सुबर छे बजे कैसे उठाती? हम ये बात तो है घड़ी से समय देख कर ही हम सारे काम सही समय पर कर पाते हैं अब जरा सोचो अगर घड़ी ठीक समय न बताए तो क्या हो? क्या हो? हम वही जो हमारे सोनू के साथ हुआ क्या हुआ भईया? भई एक लड़का था सोनू वो अपने सब काम घड़ी से समय देख कर ही करता था समय से उठता समय से स्कूल जाता समय से घर आता और समय से खेलता और फिर समय से ही सो जाता था एक दिन की बात है मा मा मैं सोने जा रहा हूँ मुझे कल सुबे जल्दी जगा देना क्यूं? कल क्या है? कल हमारे स्कूल में कटपुतली का खेल है कटपुतली का खेल? हाँ मा और दीदी ने कहा है कि कल सुबह जल्दी आना है सुबह साथ बजे से कटपुतली का खेल शुरू हो जाएगा ठीक है तू सोजा सुबह तुझे जल्दी उठा दूंगी मा भूलना मत हाँ हाँ उठा दूंगी सुनू सो गया मा भी सो गई जानते हो फिर क्या हुआ क्या हुआ भाब या क्या हुआ सोनू बेटा उठ सवेरा हो गया आज तो तुझे जल्दी स्कूल जाना है ना कटपुतली का खेल देखने के लिए मा मा तुमने मुझे जगा आया क्यों नहीं छे बच गए कटपुतली का खेल तो साथ बजे है ना हाँ मा अच्छा तु अब जल्दी से तयार हो जा ठीक है मा सोनू तयार होकर नाश्टा करके स्कूल के लिए निकलने ही वाला था कि तभी उसने घड़ी देखी उसमें तो अब भी छे ही बजे थे सोनू घबरा गया मा से बोला मा मा घड़ी में तो अभी भी छे बजे है क्या अभी भी छे बजे है लगता है घड़ी बंद हो गई अब क्या होगा मा मेरा कटपुतली का खेल चलो अब जल्दी से चलते है कहीं कटपुतली का खेल शुरू न हो गया हो सोनू और उसकी मा जल्दी जल्दी स्कूल पहुँचे सोनू को दूर से ही कटपुतली के खेल की आवास सुनाई दी सोनू मा से बोला मा मा लगता है कटपुतली का खेल शुरू हो गया जल्दी चलो, जल्दी चलो, जल्दी चलो हाँ हाँ, तुम भाग के जाओ, मैं पीछे पीछे आती हूँ कटपुतली का खेल देखने पहुचता, खेल तो खत्म ही हो चुका था जानते हो क्यों, सोनु तेर से स्कूल पहुचा था न, शायद इसलिए हाँ हाँ, उसे तो साथ बजे स्कूल पहुचना था हाँ, तो सोनु साथ बजे स्कूल क्यों नहीं पहुचा, उसने स्कूल जाने से पहले घड़ी भी देखी थी हाँ घड़ी तो देखी थी लेकिन क्यों नहीं पोचा बच्चों सोनू की घड़ी तो छे बजे बंद हो गई इसलिए तो उसे सही समय का पता ही नहीं चला और वो देर से स्कूल पहुचा हाँ और सोनू कटपुतली का खेल भी नहीं देख पाया इसका मतलब तो घड़ी बंद होने से हमें बहुत परिशानी हो सकती है हाँ इसे तो सही समय का पता ही नहीं चलेगा क्यों क्या तुम्हारी घड़ी भी कभी बंद हुई थी हाँ एक बार हमारी घड़ी भी बंद हो गई थी तो सही समय का पता ही नहीं चल पाया जिससे मेरी तो स्कूल की बस ही निकल गए थी तो देखा तुमने घड़ी हमारे कितने काम की चीज है घड़ी से हमें समय का पता चलता है और घड़ी से समय देखकर हम स्कूल जाते हैं घड़ी से समय देखकर हम सुबह उठते हैं पर देखो घड़ी कहीं बंद ना हो जाए चाहे करो कोई भी काम पढ़ना लिखना या आराम घड़ी हमारे आये काम घड़ी हमारे आये काम घड़ी हमारे आये काम टिक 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 सुभा सवेरे हमें उठाती, सही समय पर स्कूल पहुचाती सुभा सवेरे हमें उठाती, सही समय पर स्कूल पहुचाती और स्कूल की छुट्टी का भी तो ध्यान दिलाती है घड़ी ही करती ये सब काम, घड़ी हमारे आये काम तिक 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 खेल कूद का समय बताती, रात समय पर हमें सुलाती खेल कूद का समय बताती, रात समय पर हमें सुलाती तिक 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 करती जाती है तिक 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 डॉक्टर स्वर्ना गुप्ता, आलेक, उशा ग्रोवर, कलाकार, सुचित्र गुप्ता, बावला कोचर, पायल, प्रतिमा, पल्लवी और रसग्य, संगीतकार, राकेश पंडित, ध्वन्यंकन, दीपक पांडे, तथा निर्माण एवं प्रस्तुती, वंधना अरिमर्दन, वं यंदना.